Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So आज हम डिस्कस करेंगे अबाउट Foreign Currency ट्रांजैक्शन, क्या बेसिक्स है, क्या ध्यान रखने हैं, और उसके बाद हम लास्ट ईयर के पेपर के क्वेश्चंस के बारे में भी डिस्कशन करेंगे। तो अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो तो subscribe का बटन दबाइए, as well as bell notifications में ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन करना ना भूले, because अगले जो सेशंस होंगे वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प अपने आने वाले एग्जाम में हो सकती है। तो सबसे पहला जो टॉप, टॉपिक है हमारा, that is called as FEF का टॉपिक, Foreign Currency ट्रांजैक्शन। अगर हम लास्ट ईयर के पेपर के बारे में बात करें तो हमने लास्ट सेशन में डिस्कस कर लिया था। इसमें आपको दो टाइप के क्वेश्चंस पूछे थे लास्ट टाइम, और दो टाइप में दोनों क्वेश्चन 10-10 मार्क्स के आपको पूछे गए थे। That means ये चैप्टर के ऊपर आपको 20 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर में आया था। अगर हम 20 मार्क्स के क्वेश्चन की बात करें तो एक क्वेश्चन आपको पूछा था फ्रॉम द इंपोर्ट वैरायटी, और जो दूसरा क्वेश्चन है वो आपको पूछा था फ्रॉम दी एक्सपोर्ट वैरायटी। तो एक इंपोर्ट वैरायटी का क्वेश्चन आया था और एक एक्सपोर्ट वैरायटी का क्वेश्चन आया था। तो अभी हम पहले इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के बेसिक पार्ट को डिस्कस कर लेते हैं and then we will move towards the university question. सबसे पहला अगर हम इंपोर्ट की बात करें तो दो तीन चीजें बता रहा हूँ, बेसिक बेसिक याद रखें। देखो इंपोर्ट में एक बेसिक जर्नल एंट्री है जो आपको याद रखनी है, और वो एंट्री क्या है? एंट्री है परचेजेस अकाउंट डेबिट। क्या है? Purchases account debit to parties account. जो भी पार्टीज है, पार्टी का नाम है, पार्टी का नाम हमको क्रेडिट करना है या फिर हमको सन्ड्री क्रेडिटर्स याद रखना है। ठीक है, सिंपल जर्नल एंट्री है ये। कोई भी क्वेश्चन आ जाए पेपर में, इसके बिना तो Foreign Currency ट्रांजैक्शन हो ही नहीं सकता है। तो सबसे पहले आपको एक एंट्री याद रखनी है, purchases account debit to parties account. उसके बाद बहुत सारे इंस्टॉलमेंट्स होते हैं। अगर इंस्टॉलमेंट्स की बात करें तो इंपोर्ट में हम पैसा पेमेंट करते हैं, इसलिए आपको एंट्री क्या याद रखनी है? एंट्री याद रखनी है पार्टीज अकाउंट डेबिट, जो पार्टी का नाम है वो हम डेबिट करेंगे और बैंक अकाउंट हम लोग क्रेडिट करेंगे। लेकिन, लेकिन इंपॉर्टेंट, लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज है इसमें, एक इंपॉर्टेंट कैच है, तो ध्यान से याद रखें। अगर आपको प्रॉफिट होता है, अगर आपको प्रॉफिट होता है तो आपको एफईएफ अकाउंट को क्रेडिट करना है। क्या करना है? प्रॉफिट होता है तो एफईएफ अकाउंट को क्रेडिट करना है, और अगर आपको लॉस होता है तो एफईएफ अकाउंट को डेबिट करना है। तो मतलब क्या है कि अगर यही ट्रांजैक्शन में अगर लॉस होगा तो आपकी जर्नल एंट्री क्या होगी? Parties account debit, FEF account debit to bank account. Similar अगर आपका लॉस होता है तो ये एंट्री है, अगर आपका प्रॉफिट होता है तो आपकी एंट्री क्या बनेगी? Parties account debit to bank account and to FEF account. तो ये आपके बेसिक जर्नल एंट्रीज है इंपोर्ट के बारे में। सो अगर इंपोर्ट का वैरायटी देखें तो this will be the basics, आपको ये बेसिक याद रखने हैं। उसके बाद फिर वैल्यूएशन वगैरह होता है, और वैल्यूएशन में एक ही मैंने कंसेप्ट आपको पहले भी बताया था, मैंने काफ़ी सारे क्वेश्चंस इस चैप्टर के ऊपर सॉल्व करवाए हैं। तो अगर आपको ये चैप्टर बिल्कुल भी नहीं आता है तो वो सारे वीडियोस देखें, काफ़ी ज़्यादा हेल्प आपको उस पर से हो जाएगा। प्लेलिस्ट में पूरा अवेलेबल है, वहाँ से आप पूरा चैप्टर का सब कुछ रिविजन कर सकते हैं। वैल्यूएशन में मैंने एक आपको बेसिक बताया था, इफ यू रिमेंबर, वैल्यूएशन के कंसेप्ट में बैंक नाम का पॉइंट जो है वो नहीं आता है। बैंक हमको नहीं लेना है वैल्यूएशन में, बिकॉज वैल्यूएशन में हम एग्जैक्ट पेमेंट नहीं कर रहे, दैट इज वाई बैंक नहीं लेना है। और हमारा बेस रेट और थर्टी फर्स्ट मार्च के रेट को हम लोग कंपेयर करते हैं, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये चैप्टर आता होगा, इसलिए मैं इतना क्विकली बता रहा हूँ। उसके बाद अगर हम एक्सपोर्ट की वैरायटी की बात करें, ठीक है, एक्सपोर्ट की वैरायटी की, तो एक्सपोर्ट में आपको सबसे पहला जो जर्नल एंट्री याद रखना है that is parties account debit. Party का नाम आपको क्या करना है, डेबिट करना है, और एक्सपोर्ट सेल्स अकाउंट क्या करना है, आपको क्रेडिट करना है। Parties account debit to export sales account, that will be your first journal entry. And whatever instalment you are paying, जो भी आप इंस्टॉलमेंट को पे कर रहे थे किसमें, इंपोर्ट में, वो अभी आप इंस्टॉलमेंट को क्या करोगे, वो अभी आप इंस्टॉलमेंट को रिसीव करोगे। तो यहाँ पे आपकी जर्नल एंट्री क्या बनेगी, यहाँ पे आपकी जर्नल एंट्री बनेगी, पैसा आ रहा है हमारे पास तो bank account debit to parties account, ठीक है, bank account debit to parties account. कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि पार्टी का नाम नहीं दिया है, तो हम उस केस में क्या नाम यूज करेंगे, उस केस में हम लोग सन्ड्री डेटर्स नाम यूज कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नॉर्मली होता नहीं है, आपको नाम दिया जाएगा। इसमें भी बिल्कुल भी आपको डरना नहीं है, सेम कंसेप्ट है। अगर आपको लॉस होता है तो एफ ई एफ अकाउंट क्या होगा, डेबिट। अगर आपको प्रॉफिट होता है तो एफ ई एफ अकाउंट क्या होगा, क्रेडिट, ठीक है। लॉस होता है तो एफ ई एफ अकाउंट क्या होगा, डेबिट। प्रॉफिट होता है तो एफ ई एफ अकाउंट क्या होगा, क्रेडिट, ठीक है। इतना ही बेस याद रखना है। चलो इसी के बेस से अभी हम लोग क्वेश्चंस को देखते हैं कि कैसा क्वेश्चन आपको पेपर में पूछा गया था और उसके ऊपर हम डिस्कशन करना स्टार्ट करते हैं। सो, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर टू जो हमें पूछा गया है पेपर में। क्वेश्चन नंबर टू पहले ध्यान से देखते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर टू में सबसे पहले आपको क्या याद रखना है, सबसे पहले आपको याद रखना है कि ये क्वेश्चन कौन सा है। ये क्वेश्चन आपको पूछा है इंपोर्ट के बारे में, ठीक है। इंपोर्ट के बारे में क्वेश्चन आपको पूछा है, तो आपको मैं अभी इंपोर्ट का बेसिक रूल बताता हूँ। अगर इंपोर्ट है तो आपको याद रखना है रेट जब भी बढ़ेगा तब लॉस होगा, और उस केस में आपको एफ ई एफ अकाउंट को क्या करना है, उस केस में आपको एफ ई एफ अकाउंट को डेबिट करना है। अगर आपका रेट कम होगा तो आपको प्रॉफिट होगा, बिकॉज इंपोर्ट में क्या है, रेट बढ़ता है तो हमको ज़्यादा पैसा देना पड़ता है, ज़्यादा पैसा देना पड़ता है, इसीलिए हमारे लिए लॉस है। और इस केस में आपका क्या होगा, एफ ई एफ अकाउंट जो है वो क्रेडिट होगा। तो let us understand what is given. Ledger account वगैरह काफ़ी इजी है, जर्नल एंट्रीज भी काफ़ी इजी है। हम एक बेसिक को डिस्कस करेंगे एंड बेसिक डिस्कशन के बाद आपके लिए क्वेश्चन ईजी हो जाएगा। सबसे पहले हमको क्या चेक करना है कि किसने इंपोर्ट या एक्सपोर्ट किया है। तो Abhinav limited an Indian importer purchase two lakh dollar worth of goods from Dell I N C of USA. तो कंपनी का नाम या पार्टी का नाम क्या है, पार्टी का नाम है Dell I N C of USA, और उन्होंने 77 डॉलर में जो है वो इंपोर्ट किया है। कितने डॉलर में? 77 डॉलर में, 77 डॉलर में उन्होंने इंपोर्ट किया है। तो सबसे पहले आपको क्या याद रखना है, सबसे पहले आपको याद रखना है कि जो बेस रेट है, बेस रेट, बेस रेट कितना है आपका, 77 है। तो जर्नल एंट्री काफी सिंपल है, purchases account debit to Dell INC of USA, Dell of USA account. कैसे करेंगे, टू लाख डॉलर को हम अगर 27 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको वैल्यू आ जाएगा। That is very easy, multiplication मैं नहीं करवा रहा हूँ, काफ़ी सिंपल कंसेप्ट है जो आपको पता है ऑलरेडी। तो आपका बेस रेट कितना है, आपका बेस रेट है 77, ठीक है। अभी इंस्टॉलमेंट एक बार गिन लो, 60,000, 40,000 हो गया आपका, 1 लाख, 1 लाख प्लस 80 हो गया, 1 लाख 80, 1 लाख 80 प्लस 20 हो गया 2 लैक्स। और ये सारे इंस्टॉलमेंट में ना एक बार डेट देखना है, इन, इनमें से कौन सा एक, कौन सा ऐसा इंस्टॉलमेंट है जो 31 मार्च के बाद जा रहा है। तो आप अगर यहाँ पे ध्यान से देखो तो सारे इंस्टॉलमेंट 31 मार्च के पहले ही खत्म हो रहे हैं। मैं 31 मार्च क्यों बोल रहा हूँ, बिकॉज 31 मार्च को हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स क्लोज होते हैं, एंड अगर हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स क्लोज होते हैं तो उसके पहले अगर आपके सारे इंस्टॉलमेंट खत्म हो रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन 31 मार्च के बाद अगर आपका कोई भी इंस्टॉलमेंट जाता होगा तभी फिर वैल्यूएशन का कंसेप्ट आता है, ठीक है। वो वैल्यूएशन मैंने ऑलरेडी डिटेल में कवर करवाया है, अगर आपको नहीं आता है तो आप वैल्यूएशन का भी वीडियो एक बार जाके चेक कर सकते हैं। यहाँ पे ऐसा कोई वैल्यूएशन का कंसेप्ट नहीं है, यहाँ पे आपको सिंपल चीज़ याद रखनी है। यहाँ पे क्या सिंपल चीज़ याद रखनी है कि आपको बेस रेट जो दिया है, base rate is your 77। तो एक एक पॉइंट को डिस्कस करते हैं। देखो पहला इंस्टॉलमेंट आया, अभी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आया, आपका बेस रेट मैंने यहाँ पे लिखा है, चलो अलग कलर से लिखते हैं। बेस रेट लिखा है 77 और आपका इंस्टॉलमेंट आ गया 79 का, ठीक है। आपको क्या दिख रहा है, बेस रेट 77, 79, रेट बढ़ गया। तो मैंने आपको रूल अभी लिखवाया था इंपोर्ट में, क्या लिखवाया था, इंपोर्ट में जब रेट बढ़ता है तब आपको लॉस होता है, और अगर लॉस होता है तो आपका एफ ई एफ अकाउंट डेबिट होता है, ठीक है। रेट कम होता है तो आपको क्या होता है, प्रॉफिट होता है, और अगर प्रॉफिट होता है तो आपका एफ ई एफ अकाउंट क्या होता है, क्रेडिट। बस इतना ही याद रखना है, very very simple. If you are comfortable with this calculation, this rule, आप फॉरेन एक्सचेंज में फुल मार्क्स ले पाएंगे।
तो अभी क्या दिख रहा है आपको, रेट बढ़ रहा है, तो रेट बढ़ रहा है that means it's a loss, तो एफ ई एफ डेबिट। एंट्री क्या बनेगा, एंट्री बहुत सिंपल बनेगा, del I N C account debit, F E F account debit to bank account, del I N C account debit, F E F account debit to bank account. Calculation कर लेना, काफी सिंपल है, जर्नल एंट्री का कंसेप्ट मैंने बता दिया। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो चलो नेक्स्ट पॉइंट को भी देख लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में परचेज है कि सेल है, एक बार चेक कर लेते हैं। देखो नेक्स्ट पॉइंट में अगर हम बात करें तो नेक्स्ट पॉइंट में है आपका रेट 76, तो रेट क्या हुआ, 77 था, 76 हो गया, रेट कम हो गया। अगर रेट कम होता है तो प्रॉफिट होता है, एफ ई एफ क्रेडिट। यही एंट्री है, del I N C debit to bank account to F E F account. ठीक है, सिंपल कंसेप्ट है, सिंपल, पूरा डिस्कशन ही कर रहे हैं हम, तो एक एक करके इसको आप सॉल्व करके देखें, काफ़ी सिंपल है, तो आपको ये इजीली आ जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा 40,000 का हमारा जो इंस्टॉलमेंट है हमने दिया 78 के रेट में। चलो अभी कंपैरिजन करके देखते हैं, फिर देखते हैं कि रेट बढ़ा है कि रेट कम हुआ है। अगर हम यहाँ पे देखें तो 78 हो गया, ठीक है, 78 हमारा रेट हो चुका है। आप बताइए 77 था, 78 हुआ, रेट बढ़ गया। अगर रेट बढ़ेगा तो हमारे लिए क्या होता है, रेट बढ़े तो हमारे लिए लॉस होता है, लॉस हो गया होएगा तो एफ ई एफ अकाउंट आपको डेबिट करना है। तो एंट्री क्या बनेगा, del USA debit, FEF account debit to bank account. बस एक एफ ई एफ का पोजीशन ऊपर नीचे करना है। अगर प्रॉफिट होगा तो एफ ई एफ को क्रेडिट साइड डाल देना, अगर लॉस होगा तो एफ ई एफ को डेबिट साइड डाल देना। और एफ ई एफ में हमेशा दोनों रेट्स का डिफरेंस लिखना है, ये याद रखना, इंस्टॉलमेंट को मल्टीप्लाई करके। जैसे कि अगर अभी इंस्टॉलमेंट कितना है, इंस्टॉलमेंट चालीस हज़ार है, तो चालीस हज़ार मल्टीप्लाइड बाई इन दोनों का डिफरेंस कितना दिख रहा है आपको, 1, तो चालीस हज़ार इंटू वन, तो चालीस हज़ार आपका एफ ई एफ में जाएगा। और ये जो बाजू में रेट दिख रहा है 78, इसको अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको मल्टीप्लाई करके आपको जो आंसर आएगा वो आपको बैंक में लिखना है। हमेशा याद रखना ये इंस्टॉलमेंट के बाजू में जो रेट है इसको मल्टीप्लाई करके आपको बैंक में लिखना है और पार्टी के लेजर में आपका बेस रेट जाएगा। ठीक है, चलो अभी अगला पॉइंट को डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपको एक ओवरऑल व्यू आ जाए इसका भी। ये जो है 20,075 के रेट में, तो 20,075, 75 की अगर बात करें तो क्या दिख रहा है आपको यहाँ पे, रेट बढ़ा है कि रेट कम हुआ है। यहाँ पे अगर हम चेक करें तो रेट कम हुआ है, तो रेट कम होगा तो क्या होगा, प्रॉफिट होगा, और प्रॉफिट होगा तो रूल क्या कहता है, एफ ई एफ अकाउंट क्रेडिट होगा। लेकिन यहाँ पे आपको लेजर पूछा गया है यूएसए का और एफ ई एफ का, तो ध्यान रखना पहले आपको क्या करना पड़ेगा, जर्नल एंट्री रफ में बनाना पड़ेगा। तो रफ में जर्नल एंट्री लिख के तुरंत आप लेजर इसमें से बना सकते हैं। तो दिस इज योर कैलकुलेशन, मैंने पूरा डिटेल डिस्कशन कर लिया है।
आंसर तो आप डायरेक्टली सॉल्व कर पाएंगे और अगर आपके बेसिक्स क्लियर है तो आपको कोई भी प्रॉब्लम्स फेस नहीं होगा for solving this topic. I hope this is helpful for you. अगर आपको ये हेल्पफुल लगा है तो अगले सेशन में मैं आपको अगला जो क्वेश्चन आया था एक्सपोर्ट टाइप का वो भी सॉल्व करवाऊंगा। और इसी तरीके के वीडियोस के लिए चैनल को subscribe करें और अगर आपको ये इनिशिएटिव अच्छा लगा है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट सेशन में। Till then bye bye, take care.